दोस्तों, एक चम्मच इस चीज़ की अगर आप इस होममेड ऑयल के अंदर जो कि आज हमने बनाया है उसके अंदर मिक्स करके लगाते हैं तो आपके बालों की ग्रोथ दोगुनी तेज़ी से होने लगेगी। आज हमने अपने बालों को लंबा करने वाला एक बहुत ही पावरफुल ऑयल बना के तैयार किया है। इस ऑयल को और भी ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए हमने एंड में इसके अंदर एक सीक्रेट चीज़ को ऐड किया है। इसका इस्तेमाल करने के बाद में आपके बालों की लंबाई तेज़ी से तो बढ़ेगी, साथ ही साथ में आपके hair fall भी रुक जाएगा, साथ ही साथ में बाल silky, shiny और स्मूथ बनेंगे। दोस्तों, आपको मेरे ऐसे ही हेल्पफुल video आगे मिलते रहें, इसके लिए अगर आपने अभी तक pink she channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो चलिए देख लेते हैं कि इस ऑयल को कैसे बना के तैयार करना है। तो सबसे पहले जिस चीज़ की हमको ज़रूरत पड़ने वाली है वो है अलसी का तेल, यानी कि फ्लैक्स सीड ऑयल। ये आपको बहुत ही आसानी से किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पे मिल जाएगा। अलसी के तेल से मसाज करने से हमारे बालों की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से होने लगती है। तो मैंने यहाँ पर फ्लैक्स सीड ऑयल लिया है 25 ml। मैं कुल 100 ml oil बना के तैयार करूँगी, उसमें 25 ml लेना होगा अलसी का तेल। इसके बाद में जो हमको नेक्स्ट ऑयल लेना है वो आप अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। जो आपके बालों को सूट करता हो, आपको अच्छा लगता हो, वो ऑयल ले सकते हैं। चाहे तो ये तिल का तेल ले लीजिए, अगर आपको तिल का तेल नहीं लेना है तो आप कोकोनट ऑयल ले लीजिए, नारियल का तेल ले लीजिए, या फिर मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। मैं तो यहाँ पे इस्तेमाल करने वाली हूँ मस्टर्ड ऑयल का, और मैं मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ लगभग 75 ml। इस तरह से ये हमारा 100 ml oil बनके रेडी होगा। तो इस ऑयल को मैंने रख दिया है एकदम से लो फ्लेम पे गर्म करने के लिए। तब तक हम और चीज़ों को भी तैयार कर लेते हैं। तो इसमें ऐड करने के लिए हमको सबसे पहले चाहिए होंगी नीम की पत्तियाँ। जी हाँ, नीम की पत्तियाँ जो होती हैं हमारे बालों को डायरेक्टली लंबा तो नहीं करती हैं, लेकिन हमारे स्कैल्प पे जो भी बैक्टीरिया वायरस होते हैं जो कि हमारे बालों की ग्रोथ को रोके रखते हैं उनको ख़त्म कर देता है। इसकी वजह से बालों की ग्रोथ तेज़ी से होने लगती है। इसलिए हम इसके अंदर कुछ नीम के पत्ते ऐड कर रहे हैं। इनको छोटा-छोटा सा कट कर लीजिए जिससे कि ये ऑयल में आसानी से फ्राई हो जाएं और अपना रस ऑयल के अंदर छोड़ दें। इसके बाद में आपको ज़रूरत पड़ने वाली है एक फ्रेश एलोवेरा लीफ की। हमको इसका जेल नहीं निकालना है, इसको हमको छोटे-छोटे से टुकड़ों में, पीसेस में कट कर लेना होगा। इसका जो जेल है वो ऑयल के अंदर ऑटोमेटिक निकल जाएगा। इसके बाद में जो ऑयल हमने गरम करने के लिए रखा हुआ था वो हल्का गरम हो चुका है। इसके बाद में इसके अंदर हम नीम के पत्ते जो हमने कट करके रखे थे वो डाल देंगे और फिर एलोवेरा को भी इसके अंदर डाल के मिक्स कर लेंगे। इसको धीमी आंच पे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो बीच-बीच में अच्छे से चलाते रहेंगे।
इसके बाद में जो हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं वो है मेथी दाना। हमको लेना होगा एक चम्मच मेथी, वो भी इस ऑयल के अंदर मिक्स कर देंगे। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं वो है कलौंजी। इसको भी हमको लेना होगा एक चम्मच और इसको अच्छे से मिक्स करके इस ऑयल में पका लेंगे। हमको एक बात का ध्यान रखना है कि ऑयल हमको एकदम से लो फ्लेम पे ही पकाना है, आपको मीडियम फ्लेम भी नहीं रखना है। एकदम से लो फ्लेम पर ही इसको पकाइए जिससे कि इस ऑयल के सारे के सारे बेनिफिट्स हमको मिल सकें। जब तक कि सभी चीज़ें अच्छे से भून के लाल ना हो जाएं तब तक हम इसको पकाते रहें। आपको इसको लगभग सात से आठ मिनट तो पकाना ही पड़ेगा। तो इस तरह से ये सभी चीज़ें भुन के लाल हो चुकी हैं और हमारा ऑयल बन के तैयार हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे ऑफ और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद में इस ऑयल को स्ट्रेनर से छान लेंगे और किसी भी बॉटल में हम इसको स्टोर करके रख लेंगे। तो इसको बनाने के बाद में जो मेन चीज़ है इसको लगाने का तरीका, तो हमने जो ऑयल बना के रेडी किया है उसकी हमको ले लेनी होगी तीन चम्मच ऑयल। आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ली है तीन चम्मच ऑयल और उसके अंदर मैं मिक्स करूँगी कैस्टर ऑयल को। एक चम्मच हमको लेना होगा कैस्टर ऑयल। जी हाँ, कैस्टर ऑयल हमारे बालों की लंबाई को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आपको अपने बालों को जल्दी से जल्दी लंबा करना हो तो कैस्टर ऑयल आपको ज़रूर लगाना चाहिए। हमने इस ऑयल को पहले इसलिए नहीं डाला था क्योंकि कैस्टर ऑयल को डायरेक्ट फ्लेम पे गर्म नहीं करना चाहिए। जब भी आपको अपने बालों में ऑयल डालना हो उसी समय कैस्टर ऑयल को अपने ऑयल में मिक्स करके लगा सकते हैं। इस तरह से करने से आपके बालों की लंबाई बहुत ही तेज़ी से बढ़ने लगेगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का video पसंद आया होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलूंगी आपसे ऐसे ही किसी अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।